अमेरिका ने हमें 100 से जादा दुरलब और प्राचीन कलाकृतियां वापस लवटाई हैं। इस खबर के सामने आने के बाद सोशल मिडिया पर इन कलाकृतियों को लेकर खुब चर्चा हुई। युवाओं में अपनी विरासत के प्रति गर्व का भाव दिखा। भारत लवटी ये कलाकृतियां डाई हजार साल से लेकर ढाई सोश साल तक पुरानी हैं। आपको यह भी जानकर खुशी होगी कि इन दुरलब चीजों का नाता देश के अलग-अलग शेत्रों से हैं। ये टेरकोटा, स्टोन, मेटल और लकडी के इस्तमाल से बनाई गई हैं। इन में से कुछ तो ऐसी हैं जो आपको आश्री से भर देगी। आप इने देखेंगे तो देखते ही रह जाएंगे। इन में ग्यारवी सताब्दी का एक खुब सुरत सेंड, स्टोन, स्कल्प्चर भी आपको देखने को मिलेगा। इन्रुत्य करती हुई एक अफसरा की कलाकृती हैं जिसका नाता मध्यप्रदेश से हैं। चोल, युक की कई मुर्तियों भी इन में शामिल हैं। देवी और भगवान मुर्गन की प्रतिमाये तो बाहरवी सताब्दी की हैं और तमिल नाडू की वैभव साली संस्कृती से जुड़ी हैं। भगवान गणेश की करीब एक हजार वर्ष पुरानी कांसे की प्रतिमा भी भारत को लवटाई गई हैं। ललितासन में बैठे उमा महेश्वर की एक मुर्ति ग्यारवी सताब्दी की बताई जाती हैं। जिसमें वे दोनों नंदी परासिन हैं। पत्थरों से बनी जेन तिर्थरकरों की दो मुर्तियां भी भारत वापिस आई हैं। भगवान सुर्यदेव की दो परतिमाएं भी आप मन मोहलेंगी हैं। इन में से एक सेंस्टोन से बनी हैं। वापस लोटाई गई चीजों में लकडी से बना एक पैनल भी हैं। जो समुद्र मंथन की कथा को सामने लाता है। 16-17 सदी के इस पैनल का जुडाव दक्षिन भारत से हैं। साथियों, यहां मैंने तो बहुत कभी नाम दिये हैं। जिबकि देखे तो यह लिष्ट बहुत लंबी है। मैं अमरीकी सरकार का अभार करना चाहूँगा जिनोंने हमारी इस बहुमुल्य विरासत को लोटाया है।